हेलो दोस्तों, मेरे चैनल Locogyan में आपका बहुत बहुत स्वागत है। I hope मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होगी और कुछ मदद आपकी ट्रेनिंग में मिल रही होगी। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए। तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि THREE PHASE loco में कौन कौन सी auxiliaries लगी हुई है, उसका नाम क्या है और auxiliary की लोकेशन क्या है, कहाँ पर लगी हुई है, उसका फंक्शन क्या है, क्या काम करती है और उस एमसीबी का नंबर क्या है। इसके अलावा एमसीबी लगी कहाँ पर है वो भी हम पढ़ेंगे। और जो भी auxiliaries लगी हुई है उसका लोड किस पर पड़ रहा है, मतलब auxiliary converter 1 पर लोड पड़ रहा है कि 2 पर पड़ रहा है कि 3 पर पड़ रहा है, तो इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम थ्री फेज 415 वोल्ट की जितनी भी auxiliaries हैं उनके बारे में पढ़ेंगे और auxiliary converter 1 पर कौन कौन सी auxiliary का लोड पड़ता है उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो एग्जाम में आपको क्वेश्चन आ सकता है कि auxiliary converters जो है, जितनी भी auxiliaries हैं उसका चार्ट बनाए, तो उसमें आपने यही सब बनाना है। तो सबसे पहले आ गया auxiliary converter नंबर 1 पर किसका लोड पड़ रहा है, तो सबसे पहले एमसीबी है ओसीबी नंबर 1, इसको बोलते हैं ऑयल कूलिंग ब्लोअर नंबर 1। तो नाम से ही पता चल रहा है कि ऑयल को ठंडा करने वाला ब्लोअर है। तो अगर पीछे 1 लिखा है तो वो किस पे होगा, मशीन रूम नंबर 1 में होगा। लोकेशन इसकी है मशीन रूम नंबर 1 पे लगा हुआ है। इसका काम क्या होता है, ये कूलिंग यूनिट नंबर 1 का हिस्सा है और ये छत से है, रूफ से एयर को लेकर ट्रांसफार्मर के ऑयल को ठंडा करता है और एसआर मतलब कि ट्रैक्शन कन्वर्टर के ऑयल को ठंडा करने के लिए जो ब्लोअर होता है उसको हम ऑयल कूलिंग ब्लोअर बोलते हैं, तो वो है ओसीबी। और इसकी एमसीबी का नंबर है 59.1। तो ये था सेम। अब मेन एमसीबी का नंबर क्या है, 59.1। देखिए अगर तो मशीन रूम नंबर 1 में लगा हुआ है तो स्लैश पीछे 1 होगा, अगर मशीन रूम नंबर 2 में है तो पीछे स्लैश 2 डाला होगा। तो ये है। ऐसी आपकी ओसीबी 2 है, अगर ओसीबी 2 है, ऑयल कूलिंग नंबर 2 है, तो ये भी मशीन रूम नंबर 2 है, फंक्शन सेम है ट्रांसफार्मर के ऑयल को ठंडा करने के लिए और एसआर के ऑयल को ठंडा करने के लिए। इसके अलावा इसकी एमसीबी का नंबर बता दिया 59.1 होता है, स्लैश 2 होगा। तो ये लगी हुई है एच बी टू, जिसको हम बोलते हैं auxiliary cubicle नंबर 2 में लगी हुई है। तो टोटल auxiliary converter नंबर 1 में दो auxiliaries का लोड होता है, तो दोनों ही ब्लोअर है, ओसीबी नंबर ओसीबी 1 और 2। अब दूसरा आ जाता है आपका कि auxiliary converter नंबर 2 से कौन कौन सी auxiliaries चलती है। तो टोटल कितनी auxiliaries चलती है, 6 auxiliaries चलती है, जिसमें आपके 2 तो ब्लोअर्स होते हैं और 4 पंप होते हैं। तो कौन कौन से होते हैं वो देखते हैं हम। तो सबसे पहले आ गया टी एम बी वन होता है, ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर नंबर 1।
तो इसमें एक चीज़ का आपने ध्यान रखना है, हमेशा इसी में कंफ्यूजन होती है। देखिए सिर्फ यही है जिसमें कंफ्यूजन होती है, अगर पीछे वन है तो ये मशीन रूम नंबर टू में लगा होता है, अगर टू है तो ये वन में, और किसी में कंफ्यूजन नहीं होती। ठीक है, traction motor blower number one है तो वो मशीन रूम नंबर टू में लगा होगा, अगर traction motor blower number two है तो वो वन में लगा होगा। बस इस चीज़ का ध्यान रखना अपना। ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर नाम से पता चल रहा है कि जो ट्रैक्शन मोटर्स को ठंडा करने वाला ब्लोअर है, वो ट्रैक्शन मोटर्स का जो ग्रुप है, जो कि बोगी वन में है, ट्रैक्शन मोटर्स का ग्रुप है, उसको कूल करता है बाय फोर्स्ड एयर। तो इसको बोलते हैं हम, तो T M B blower number one है। इसकी एमसीबी का नंबर है 53.1। देखिए एमसीबी आपने हमेशा याद रखनी है, एग्जाम में आता है कि इसकी एमसीबी का नंबर बताइए तो आपको पता होना चाहिए, और कहाँ पर लगी हुई है ये भी पता होना चाहिए। तो ये है टीएमबी है, ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर की जो एमसीबी है, टीएमबी वन की एमसीबी है 53.1। अगर टीएमबी वन है तो स्लैश वन होगा, अगर टू है तो स्लैश टू होगा। तो मशीन रूम नंबर वन में जो एमसीबी होती है वो वन होती है स्लैश वन, और मशीन रूम नंबर टू वाली स्लैश टू होती है। इसके अलावा टीएमबी वन की एमसीबी एच बी वन में लगी हुई है और दूसरी एच बी टू में लगी हुई है। और जो एच बी वन होता है वो मशीन रूम नंबर वन में होता है, H B two machine room number two में होता है। अब ये तो थे कि दो ब्लोअर, इसके अलावा चार जो पंप होते हैं उनका लोड भी auxiliary converter number टू पे पड़ता है। तो कौन कौन से पंप हैं? दो तो आगे आपके ट्रांसफार्मर ऑयल पंप आ गए और दो आगे ट्रैक्शन कन्वर्टर ऑयल पंप। तो इसका काम क्या है? देखिए जो ट्रांसफार्मर ऑयल पंप है, जो ट्रांसफार्मर ऑयल पंप है वो under truck below machine room number one, ये क्या होता है, अंडर फ्रेम में लगा होता होगा होता है मशीन रूम नंबर वन के नीचे। इसका काम क्या होता है कि जो ट्रांसफार्मर का ऑयल है उसको क्या करना, सर्कुलेट करना to the cooling unit number one को और वापस लाना। तो ये था इसका काम, सर्कुलेट करना ऑयल को, पंप का काम। इसकी एमसीबी का नंबर क्या है, 62.1 है। क्योंकि ये मशीन रूम नंबर वन के नीचे है तो ये स्लैश वन होगा, और कहाँ पर होगा, H B cubicle, H B one में लगा हुआ है। इसके अलावा transformer oil pump number two, ये क्या होता है, ये भी अंडर फ्रेम में मतलब लगा होता है नीचे अंडर ट्रक में, तो ये मशीन रूम नंबर टू के नीचे लगा होता है। इसका भी सेम काम है कि ट्रांसफार्मर के ऑयल को सर्कुलेट करना। इस, इसकी एमसीबी का नंबर है 62.1 और ये लगी होती है एच बी टू में लगी हुई है।
नेक्स्ट आ गई आपके ट्रांसफार्मर कन्वर्टर ऑयल पंप। ये लगा होता है मशीन रूम नंबर वन पे लगा होता है, near traction converter. Traction converter के साथ में ही लगा होता है, लेकिन मशीन रूम में लगा होता है। लेकिन अगर ट्रांसफार्मर ऑयल पंप की बात करें तो वो अंडर फ्रेम में लगा होता है। अब इसका काम क्या होता है? इसका काम भी होता है ऑयल का काम ही हो, जो पंप है उसका काम ही क्या होता है, ऑयल को सर्कुलेट करना। तो ये ऑयल को सर्कुलेट करता है traction converter S R one से लेकर किस में सर्कुलेट करता है, तो कूलिंग यूनिट नंबर वन में। तो सर्कुलेट होता रहता है, वापस आता रहता है। इसकी एमसीबी का जो नंबर है वो है सिक्सटी थ्री पॉइंट वन। तो जो ट्रैक्शन कन्वर्टर की एमसीबी का नंबर है वो है सिक्सटी थ्री पॉइंट वन। अगर वन है मशीन रूम नंबर वन में का है तो वो स्लैश वन होगा, अगर टू का है तो स्लैश टू होगा। ऐसे ही टू है मशीन रूम नंबर, ये भी एस आर टू के बगल में लगी होती है। इसका काम भी वही है, ऑयल को सर्कुलेट करना, एस आर के ऑयल को सर्कुलेट करना, ट्रैक्शन कन्वर्टर के ऑयल को। इसकी भी M C B sixty three point one है स्लैश टू है, जो कि एच बी टू क्यूबिकल में लगी हुई है। तो ये थी सिक्स ऑक्सिलरी जो कि एच बी जो ऑक्सिलरी कन्वर्टर नंबर दो से चलती है। अब नेक्स्ट आ जाता है कि कौन कौन सी ऑक्सिलरी का जो लोड है वो तीन पर पड़ता है। तो कौन कौन सी auxiliaries हैं, टोटल चार auxiliaries प्लस एक ब्लोअर है, सॉरी एक बैटरी चार्जर है। तो कौन कौन से, दो तो कंप्रेसर है, इसके अलावा दो स्क्वेंच ब्लोअर हैं। तो मेन कंप्रेसर है सबसे पहले, तो कंप्रेसर लगे होते हैं मेन कंप्रेसर नंबर वन जो कि लगा होता है अंडर फ्रेम, नीचे लगा होता है, under truck machine room number one के नीचे लगा होता है। इसका काम क्या होता है, प्रेशर को बनाना, कंप्रेस करना। तो ये प्रेशर बनाता है टेन के जी तक पर सेंटीमीटर स्क्वायर तक। इसकी एम सी बी का नंबर है फोर्टी सेवन पॉइंट वन, क्योंकि ये मशीन रूम नंबर वन के नीचे है तो ये स्लैश वन होगा। और इसकी जो एम सी बी है वो एच बी वन में लगी हुई है। मेन कंप्रेसर टू है वो भी under truck below machine room number two के नीचे लगा होता है। इसका भी काम सेम ही है, कंप्रेसर है तो टेन के जी का प्रेशर बनाता है। M C B forty seven point one है, क्योंकि कंप्रेसर टू है तो स्लैश टू होगा। और ये कहाँ पर लगी होती है, एच बी टू में लगी होती है, मशीन रूम नंबर टू में। नेक्स्ट आ गया स्क्वेंच ब्लोअर। अब स्क्वेंच ब्लोअर क्या होता है, क्योंकि देखिए ट्रांस जो टी एम बी ब्लोअर है वो ओ सी बी ब्लोअर है, वो क्या करती है, बाहर से एयर लेकर ठंडा करती हैं। तो उनमें क्या हो सकता है कि मिट्टी के कण हो सकते हैं, धूल के कण होते हैं।
तो डस्ट पार्टिकल्स को रिमूव करती है, ये फिल्टर करती है। तो पहला आ गया स्क्वेंच ब्लोअर नंबर वन। तो ये कहाँ पर लगा होता है? ये लगा होता है मशीन रूम नंबर वन में लगा होता है, क्योंकि मशीन रूम नंबर वन में ही आपका टी एम बी टू लगा होता है, तो उसके पास में लगी होती है। इसका काम क्या होता है, जो ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर है और ओ सी बी ब्लोअर है, उसके जो डस्ट पार्टिकल्स को क्लीन करना एयर फिल्टर से, तो ये इसका काम होता है। अब कौन कौन से ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर होंगे और कौन कौन सी ओ सी बी होगी, ऑलवेज इसी में कंफ्यूजन रहती है। तो आपने बस इतना याद रखना है कि मशीन रूम नंबर वन में जो ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर होगा और ओ सी बी होगी, उसी के जो डस्ट पार्टिकल्स है उसको क्लीन करती हैं। तो मशीन रूम नंबर वन में कौन सा ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर है, टू है, और जो ओ सी बी है वो वन लगी होती है। इसकी एम सी बी का नंबर है फिफ्टी फाइव पॉइंट वन, जो कि एच बी वन में लगी हुई है। अब इस दूसरा आ गया स्केंच ब्लोअर नंबर टू, ये भी सेम है, तो ये मशीन रूम नंबर टू में T M B blower number one के बगल में लगी होती है, क्योंकि मशीन रूम नंबर टू में कौन सा होता है, टी एम बी वन होता है। कंफ्यूज नहीं होना कि मशीन रूम नंबर टू है, तो ऑलवेज ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर ही है, वन वाला टू में, टू वाला वन में लगा होता है। काम क्या है, सेम है। तो जो ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर है और ऑयल कूलिंग ब्लोअर है, उसके जो एयर फिल्टर में जो डस्ट पार्टिकल है उसको क्लीन करता है। तो मशीन रूम नंबर टू में कौन सी ट्रैक्शन मोटर ब्लोअर लगा होता है, तो ये होता है वन, टू में कौन सा लगा होता है वन, और ओ सी बी टू ही रहती है। अब इसकी एम सी बी क्या है, फिफ्टी फाइव पॉइंट वन है। तो क्योंकि ये स्क्वेंच ब्लोअर नंबर टू है तो किस में स्लैश टू होगा और एच बी टू में इसकी एम सी बी लगी होती है। इसके अलावा जो होती है उस नेक्स्ट आ गया बैटरी चार्जर। बैटरी चार्जर क्या है, ये किस में लगा होता है, ये जो Auxiliary कन्वर्टर का क्यूबिकल है उसी में होता है, इसी में होता है, Auxiliary कन्वर्टर थ्री के इसी में लगा होता है। इसका काम क्या होता है, बैटरी को चार्ज करना, नाम से पता चल जाता है। तो इसकी एमसीबी का जो नंबर होता है वो होता है 110, जो कि एस बी टू में लगी होती है। ये आपने इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है। एस बी टू में बैटरी चार्जर की एम सी बी कहाँ पर लगी है तो ये पता होना चाहिए। ये तो थी कि THREE PHASE 415 वोल्ट से चलने वाली कौन कौन सी auxiliaries हैं। इसके अलावा जो सिंगल फेज़ की auxiliaries है अब वो पढ़ेंगे। सिंगल फेज़ 415 वोल्ट वाली जो auxiliaries है कौन कौन सी होती है, तो वो कौन सी है। तो पहली तो आ गई मशीन रूम नंबर, जो मशीन रूम का जो ब्लोअर है, तो मशीन रूम में भी जो लगे होते हैं इक्विपमेंट्स उनको ठंडा करने के लिए, तो मशीन रूम में क्या लगा होता है, ब्लोअर लगा होता है। तो अगर वन में लगा होता है तो वो मशीन रूम ब्लोअर नंबर वन होगा, ठीक है। अगर मशीन रूम नंबर टू में है तो वो machine room blower number two होगा। तो काम क्या होता है कि to cool machine room by ducting and limit the temperature of control electronics parts below the 70 degree Celsius. तो मशीन रूम को ठंडा करके रखना और टेम्परेचर को 70 डिग्री सेल्सियस के नीचे मेंटेन रखना। इसकी एमसीबी का नंबर होता है, ये जो एमसीबी होती है सिंगल फेस वाली, आप अगर कंफ्यूज हो रहे हो तो इतना याद रखना है कि इवन वाली है, इवन नंबर है इसमें 54 है जैसे, तो ये 54.1 है। तो मशीन रूम नंबर ब्लोअर वन है तो स्लैश वन होगा, अगर ब्लोअर नंबर टू है तो ये स्लैश टू डला हुआ पीछे, तो आपने याद रखना फिफ्टी फोर दशमलव वन। तो ये मशीन रूम की ब्लोअर वाली वन है, ये कहाँ पर लगी होती है, एच पी वन में। अगर मशीन रूम ब्लोअर टू है तो ये एच बी टू में लगा होता है। अब इसके अलावा जो मशीन रूम का ब्लोअर है वो उसमें भी डस्ट पार्टिकल्स हो सकते हैं, मतलब जो एयर हम पिक करते हैं तो उसको भी क्लीन करने के लिए स्क्वेंच ब्लोअर लगे होते हैं। अब मशीन रूम नंबर ब्लोअर वन के लिए इसका स्क्वेंच ब्लोअर होगा जो कि मशीन रूम नंबर वन पे लगा होगा। का तो काम सेम ही है इसका, डस्ट को क्लीन करना from the air filter of machine room number blower one. तो इसकी एमसीबी का नंबर होता है फिफ्टी सिक्स पॉइंट वन, तो ये याद रखना है आपने। अगर स्क्वेंच ब्लोअर नंबर वन है तो ये किसका हुआ, एच बी वन में लगा होगा, स्लैश वन होगा, अदरवाइज स्लैश टू होगा। अब इस चीज़ में कंफ्यूज नहीं होना। देखिए जो स्क्वेंच ब्लोअर होता है वो एक THREE PHASE 415 वोल्ट से चलने वाला भी होता है, जो कि टीएमबी और ओसीबी का ब्लोअर होता है। वो एक स्क्वेंच ब्लोअर होता है, मशीन रूम का ब्लोअर होता है। तो इन दोनों में आपने कंफ्यूज नहीं होना। ये सिंगल फेस वाला है 415 वोल्ट, वो THREE PHASE 415 वोल्ट था। इसके अलावा एक हीटर होता है कैब हीटर, जो कि कैब में हीट को सप्लाई करता है वार्म रखने के लिए। इसकी एमसीबी का नंबर होता है 69.62, जो कि एच बी वन में लगा होता है। तो ये थी सिंगल फेज 415 वोल्ट वाली auxiliaries. अब इसके अलावा आ जाता है सिंगल फेज 110 वोल्ट से चलने वाली कौन कौन सी auxiliaries हैं। तो कैब फैन आ जाता है और कैब वेंटिलेटर है। तो टोटल कैब फैन कितने होते हैं, चार होते हैं। हर कैब में कितने होते हैं, दो होते हैं। इसका काम क्या होता है कि कै-, जो कैब की है अपने जो क्रू है उनकी वेंटिलेशन करना, हवा देना। तो इसकी जो एमसीबी है वो कौन सी होती है, वो 69.71 होती है, जो कि एच बी वन में लगी होती है। अब कैब वेंटिलेशन ब्लोअर नंबर, जो ब्लोअर होता है कैब वेंटिलेटर, ये कितने होते हैं, दो होते हैं। तो हर कैब में कितना होता है, एक होता है, नीचे की तरफ होता है। तो हीट को बाहर निकालता है ये into the cab to expel the heat of the heater element into, मतलब आ, सर्दियों में चलाने के लिए, वार्म रखने के लिए तो इसकी ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा इसकी जो एमसीबी है वो sixty nine point sixty nine point six one है और इसकी एमसीबी जो है कहाँ पर लगी होती है, एच बी वन में लगी हुई है। तो क्या वेंटिलेशन तो, तो आप पता है वेंटिलेशन करने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। वार्म रखने का काम होता है इस किसका, कैब हीटर का, और ये कैब वेंटिलेशन करता है, उसको सर्कुलेट करता है। तो ये थे आप आज की वीडियो में। तो आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.